वेल्कम बै्क इस question में हम वे stability of Carbocatine देखेंगे यहाँ पर कुछ 4 species दिये वे, 4 Carbocatine देखेंगे हम इनका order of stability पता का-टा तो देखो क्या है, पहला species हमारा ये है यह हमारा पहला स्पीसिस है तो देखो यह बेंजाइल कार्बोगटायने क्या कार्बोगटायने बेंजाइल कार्बोगटायने अब देखो इसका जो प्लस चार्ज होता है मतलब एक वेकेंट पी और्बटल होता है यह जो वेकेंट पी और्बटल होता है यह प्लस चार्ज होता है यह इस double bond से interact कर सकता है क्या होगा यहाँ जो double bond है यह यहाँ आ सकता है और इसका resonating structure बनेगा क्या बनेगा इसका resonating structure यह बनेगा double bond CH2 प्लस यहाँ चला रहेगा तो यह इसका resonating structure बनेगा अभी देखो खतम नहीं हुआ अभी और होंगे कैसे होंगे यह यहाँ जा सकता है तो फिर क्या बनेगा तो फिर यह बनेगा अब यहाँ double bond आएगा और यहाँ प्लस चार्ज आएगा और यह वैसे का वैसे रहेगा तब लोग क्या देख रहे हैं कि इस वाले में resonating structures हो रहे है तो हम लोग बोले हैं they are stabilized by resonance resonance ठीक है they are stabilized by resonance ठीक है किसका resonance है बेंजाइल से resonance है तो बेंजाइलिक रेजनेंस से कारण यह कार्बोकाटान इस्टेबिलाइस्ट है अब अगला देखते इसके पास कौन से stability है देखो इसके पास यह वाले stability है यह कार्बन प्लस है इसको यह कार्शी इस्टरी गुर पिलाक्टान डोनेट करेगा यह भी करेगा यह भी करेगा तो they are stabilized by inductive effect और कितने inductive effect तीन मिठाइल के inductive effect चें तो they are stabilized by three inductive effect इसको देखते यह देखो बेंजाइल ही है C6, sorry, phenyl है C6H5 इसके साथ ऐसा है कार्बन यहाँ प्लस है यहाँ phenyl है यहाँ भी phenyl है और यहाँ भी phenyl है तो देखो यहाँ पर क्या था एक phenyl group अटाच था यहाँ पर three phenyl group अटाच था हम लोग जानते है phenyl group stabilizes carbocatine phenyl group ने इस carbocatine को stabilize का due to resonance अब देखो वहाँ पर सिर्फ एक था यहाँ तीन लोग है stabilize करने के लिए कभी यह plus charge इस वाले benzening के अंदर घुमेगा कभी इधर घुमेगा कभी इधर घुमेगा तो यहाँ पर जो resonating structure होंगे वह बहुत ज्यादा हो कितने होंगे 15 होंगे ठीक है यहाँ पर 15 resonating structure होंगे यहाँ पर से फाइव resonating structure है आप अगर डॉड़ करेंगे नमर और अब अब इस त्शुक्चर तो यहाँ आएंगे 5 Resonating Str識 यहाँ कितने आएगे यहाँ 3 ring है तो 15 हो गया यहाँ यहाँ देखे यहां 2 ring है यहाँ 2 ring है एक इधर एक इधर तो यहाँ कितने structure हो गया divine Resonating Str decisive अन्य most stable कौन हो जाएगा c हो जाएगा because 15 Resonating Structures फिर फिर D हो जाएगा because of 10 resonating structure और ये फिर A हो जाएगा ये last में क्यों होगा resonating structure से stabilization will be more than inductive effect stabilization resonance effect is stronger than inductive effect इसलिए इनके comparison में ये last में आएगा क्या हो जाएगा order C will be maximum stabilized then D will be then A and last will be B more is the resonance, more is the stabilization ये एक general rule है तो यहाँ पर हम लोग देखे 15 है, यहाँ 10 है, यहाँ 5 है, यहाँ inductive effect है, इसलिए ये order आएगा